Hey Dalovies, how are you all? Happy April, first day of the month, April to all of you guys. चलिए चेक करते हैं आज की एनर्जीज और देखते हैं टारो का गाइडेंस आप सब लोगों के लिए। तैयार हो जाइए इस महीने के लिए। मेडिटेशंस, टेक्निक्स अब मैं डेली बेसिस पे लेकर आऊँगी जैसे पहले लेकर आती थी, और अब से इस महीने से मैं हर महीने, हर हफ्ते कम से कम दो बहुत you know beautiful success stories आप लोग को सुनाऊँगी और बताऊँगी जो मेरे पास क्लाइंट्स लेकर आते हैं। और सक्सेस स्टोरीज़ और देखने के लिए आप मेरा कमेंट सेक्शन का पिन कमेंट में INSTAGRAM की आईडी चेक कर सकते हैं, जहां पर मैं डेली बेसिस पर आप लोगों की ही भेजी हुई सक्सेस स्टोरीज़ डालती हूं। चाहे वो रीडिंग्स की हो, चाहे वो मेडिटेशन की हो, चाहे वो सेंट एक्सपेडाइट की हो, चाहे वो कोई लॉ ऑफ अट्रैक्शन की टेक्निक की क्यों ना हो। तो आप INSTAGRAM पर भी चेक कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग्स और देखते हैं कि करंट एनर्जीज क्या है, डिवाइन का इंडिकेशन क्या आया है और करंट एनर्जीज़ के अकॉर्डिंगली पहला कार्ड आ गया है मेरे पास। करंट एनर्जीज़ के अकॉर्डिंगली यूनिवर्स क्या एक इंडिकेशन देना चाह रहे हैं। पहला कार्ड आया है that is queen of wands. दूसरा कार्ड मेरे पास आया है जजमेंट का। ये एक अच्छा संकेत मुझे दिख रहा है किसी नई चीज़ को, कोई एक नया डिसीजन बनाते हुए, बस इन शॉर्ट बोलूँगी किसी प्रकार का एक अच्छा डिसीजन बनने वाला है लाइफ में चीज़ों के बेटरमेंट के लिए। चलिए और कार्ड्स देखते हैं कि डिवाइन का क्या इंडिकेशन है आप लोगों के लिए और वो आपसे क्या बोलना चाह रहे हैं। नेक्स्ट कार्ड जो हमारे पास आ गया है, नेक्स्ट कार्ड जो अब हमारे पास आने वाला है, अब उसके बारे में देखेंगे। थर्ड को प्रदोष है, बिल्कुल भी ना भूलें, प्रदोष रिचुअल्स करना ना भूलें। नेक्स्ट कार्ड जो हमारे पास आया है that is eight of pentacles. We have wheel of fortune, very positive. And एक और last that we have nine of pentacles. ठीक है, बॉटम डेक भी चेक कर लेते हैं दैट एवरीथिंग इज फाइन। पहला एक सबसे इंपॉर्टेंट मैसेज आप लोगों को मिल गया है। नो मैटर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हो अपनी लाइफ में, लेकिन कहीं ना कहीं डिवाइन ये इंडिकेशन दे रहे हैं कि सब कुछ बहुत बेटर है और सब कुछ धीरे धीरे एक अच्छा इंडिकेशन आपको मिलेगा। From my point of view जो पिक्चर मुझे यहाँ पर मिल रही है, ये नया महीना एक अच्छी नई शुरुआत को इंडिकेशन दे रहा है। ऐसा हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोग इस महीने बहुत अच्छे, बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजंस की तरफ पहुंचने वाले हो, कुछ ना कुछ नया करने की सोचने वाले हो। आज की एनर्जीज के अकॉर्डिंगली बोलूँगी, माइंड में बहुत नए नए आइडियाज़ चल रहे हैं, माइंड में बहुत नई नई चीज़ें चल रही हैं। किसी प्रकार का डिसीजन आप बनाने वाले हो, किसी प्रकार का डिसीजन आप ले सकते हो। और ऐसा भी दिख रहा है कि किसी ना किसी बात को लेकर एक ऐसा डिसीजन बनाओगे जो आपको आगे फ्यूचर में बहुत एक हेल्प, एक मोटिवेशन देगा। कार्ड्स के अकॉर्डिंगली जो पिक्चर यहाँ दिख रही है, पास्ट में भी आपने चीज़ों के लिए बहुत स्ट्रगल करा है और वो स्ट्रगल अभी भी आपकी चलती हुई आ रही है, लेकिन अब ना एक न्याय, एक डिसीजन मिलने का समय आ चुका है जो कि कहीं ना कहीं आपके फेवर में आने वाला है। पता है, एक राइट चॉइस बनाने के लिए अब अपनी माइंडसेट को क्लियर करो, चीज़ों को राइट वे में समझो, चीज़ों को, चीज़ों के अंदर एक क्लैरिटी लेकर आओ। सब कुछ you know दिल से ही नहीं सोचना है, माइंड में एक प्रैक्टिकल माइंडसेट बनाकर चलो कि अगर ये चीज़ हो रही है तो ये कैसे हो सकती है, इसका क्या डिसीजन बन सकता है। लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि अब आपका अंदर ही अंदर एक सेल्फ, आप अपनी तरफ से बहुत ज़्यादा चीज़ों के लिए सोचने वाले हो, बहुत ज़्यादा नए डिसीजंस पर वर्क भी करने वाले हो। व्हील ऑफ फॉर्च्यून का कार्ड भी हमारे पास है आज, और जो हमें इंडिकेशन दे रहा है कि GOOD LUCK ये दिन आपके लिए लेकर आए हैं, नई नई चीज़ों पर वर्क करने वाले हो, लेकिन ना किसी प्रकार के एक अच्छे डिसीजंस की तरफ पहुंचोगे। ऐसा क्यों दिख रहा है मुझे कि अब आप अपनी लाइफ के एक ऐसे जोन में हो, या तो वो रिलेशनशिप हो या वो करियर हो, किसी प्रकार के डिसीजंस पर आप वर्क करने वाले हो। या कुछ लोग तो ऐसा सोच रहे हैं, कुछ लोग के माइंड में ऐसी पिक्चर भी बनी हुई है कि मैं तो इतना सब कर लिया है, लेकिन at the end of the day चीज़ें मेरे फेवर में नहीं आ रही है। लेकिन जो स्ट्रगल आप कर रहे हो ये बहुत सालों से, पास्ट से ही करते हुए आ रहे हो, और आने वाले समय में आपको एक इसका अच्छा नतीजा मिलने वाला है, और ये नतीजा आपके फेवर में होगा क्योंकि जिस प्रकार की मेहनत आपने करी है ऐसा फील होता है व्हील ऑफ फॉर्च्यून आपको एक GOOD LUCK की तरफ इंडिकेशन दे रहा है, जो लाइफ में आने वाले अच्छे डिसीजंस और अच्छे जोन की तरफ आप पहुंचोगे। So do not overthink, make proper decisions, क्योंकि सब आपके फेवर में आएगा ही। सिर्फ अपनी एनर्जी पर वर्क करें, जितना एनर्जी पर वर्क करोगे चीज़ें ऑटोमेटिकली आपके फेवर में आती जाएंगी। सोचो मत, अब उसको करो, एक्शंस में लेकर आओ चीज़ों को। कहीं ना कहीं डिवाइन आपके लिए कुछ ना कुछ अनएक्सपेक्टेड तो करेगी ये आप देख लेना, लेकिन अब ये टाइम एक ऐसा टाइम है जहाँ पर आपको डिसीजंस क्लियर बनाना है और अब हमें एक्शंस पर वर्क करना है। बहुत वेट कर लिया, बहुत रुक लिया, लेकिन अब प्रॉपर एक्शंस लेंगे जिसके रिजल्ट धीरे-धीरे हमारे फेवर में आना शुरू हो जाएंगे। राधे राधे।